नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। मैं हूं आपके साथ विपिन कुमार शर्मा और इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। तो आज भी जो मुख्य समाचार है सबसे पहले वो क्या है, राज्य सरकार द्वारा आयोजित किए जाने वाले महंगाई राहत शिविर 24 अप्रैल से ये शुरू हुए हैं और 30 जून तक लगातार संचालित रहेंगे, जिसमें राज्य सरकार की 10 प्रमुख जो योजना है, ऐसी योजना जो सीधे सीधे महंगाई से राहत प्रदान करती हो, तो राज्य सरकार द्वारा ऐसे व्यक्ति जो इस योजनाओं के तहत पात्र हैं लेकिन अभी तक इनसे नहीं जुड़ पाए हैं, उनको इन योजनाओं से जोड़ा जा रहा है। बढ़ते हैं आगे। अगले पेज पर यहाँ है मुख्यमंत्री ने छात्राओं से संवाद किया, उससे संबंधित कुछ जानकारी, जिसमें कोचिंग संस्थानों में पढ़ने वाली छात्रा हैं और यहाँ मुख्यमंत्री दिव्यांग स्कूटी योजना के तहत पात्र लाभार्थियों को स्कूटी की चाबी सौंपी गई। अगले पेज पर यह महंगाई राहत कैंप से संबंधित एक आंकड़े हैं कि जहां जो पंजीयन संख्या है अलग अलग योजना में वो लगातार कितनी होती जा रही है। इसमें 10 योजना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, और 10 की 10 की पंजीयन संख्या लगातार किस योजना में कितने लोग अभी तक पंजीकृत हो चुके हैं, ऐसी जानकारियां, यानी कि ये एक तरह का एक मीटर अब रोज आ रहा है कि अभी तक संख्या कितनी बढ़ती जा रही है महंगाई राहत शिविरों में। यहाँ दो योजनाओं के बारे में जानकारी दी गई है, एक है चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा और दूसरी है चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना। ये दोनों योजनाएं भी महंगाई राहत शिविर में शामिल हैं। इस शिविर में कुल 10 योजनाएं सम्मिलित हैं, जिनमें से दो ये भी हैं। बढ़ते हैं आगे। यहाँ उन्हीं लोगों के कुछ फोटोग्राफ्स हैं जिनको महंगाई राहत शिविर में मुख्यमंत्री कार्ड, गारंटी कार्ड जो मिला है, यानी कि पंजीकृत होने के बाद ये कार्ड उनको सौंपा जा रहा है। अगले पेज पर इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना, तो जो पाँच सौ रुपए में घरेलू गैस सिलेंडर की घोषणा की गई थी, यानी कि बजट 2023-24 में, अब उसको नाम दिया गया है इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना। योजना वही है यानी कि जो बजट में घोषित की गई थी कि पाँच सौ रुपए में घरेलू गैस सिलेंडर दिया जाएगा। किनको दिया जाएगा? एक तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में जो सम्मिलित परिवार हैं, साथ ही जो प्रदेश के बीपीएल कार्ड धारक हैं उनको इस योजना में पाँच सौ रुपए में घरेलू गैस सिलेंडर दिया जाएगा। इसके अलावा बाकी लोग उसी से संबंधित हैं जिनको अलग अलग जिलों में जो योजना से राहत मिली, यानी कि इन कैंप में अलग अलग योजनाओं से जोड़ा गया, उनके कुछ यहाँ फोटोज दिए गए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ है सभी राजकीय कार्यालयों में 1 सितंबर तक स्मार्ट प्री पेड मीटर लगेंगे। ये बिजली विभाग का एक कार्यक्रम है जिसमें स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाए जाएंगे। इस योजना को आज हम देखेंगे क्या है। फिर राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला जो कि जयपुर के जवाहर कला केंद्र में आयोजित होने वाला है, अभी शुरू हो चुका है। ये 10 दिवसीय एक मेला है जिसमें मुख्य रूप से राजस्थान के जो मसाले हैं सहकारिता विभाग द्वारा आयोजित किया जा रहा है, जिसमें राजस्थान के मसालों को प्रमोट किया जा रहा है। साथ ही साथ जो लोग हैं उनको भी आ, मसाले एकदम शुद्ध मिल सके, यह सहकारिता विभाग का मुख्य प्रयास है। साथ ही कोशिश यह भी है कि मसालों का जो मूल्य है वो ऐसा हो जो बाजार में दूसरे उत्पाद हैं, यानी कि मसाले जो दूसरे अलग अलग ब्रांड्स के नाम से आते हैं उनके साथ भी वो कम्पीट कर सके।
यहाँ हृदय रोग से ग्रसित बच्चों के लिए स्क्रीनिंग कैंप आयोजित किया जा रहा है। कब? 29 और 30 अप्रैल को। आगे बढ़ते हैं, यहाँ जानकारी बूंद बूंद सिंचाई, जोधपुर के किसानों ने दो हेक्टेयर में अनार का बगीचा लगाया। पंचायती राज से संबंधित जहां उपचुनाव के लिए मतदान सात मई को। और इधर है जयपुर डिस्कॉम, जहां मृतक मृतक आश्रितों के नौ परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति दी गई है और आंगनबाड़ी केंद्रों पर चाइल्ड फ्रेंडली फर्नीचर उनको उपलब्ध कराया जा रहा है। इसके बाद हमारा इंडेक्स, तो महंगाई राहत शिविर के अलावा तीन मुख्य जानकारी है हमारे पास। पहली बात तो ये कि जो इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर योजना है, ये वही योजना है जो महंगाई राहत शिविर में पाँच सौ रुपये में घरेलू गैस सिलेंडर के नाम से जानी जा रही है, जिसकी घोषणा की गई थी बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में। इस योजना के बारे में पढ़ेंगे। फिर है सभी राजकीय कार्यालयों में स्मार्ट प्रीपेड मीटर। अब ऐसी घोषणा की गई है जितने भी यहाँ सरकारी ऑफिस हैं सब में जो बिजली के मीटर हैं प्रीपेड मीटर लगाए जाएंगे, वो यानी कि पैसा उसमें पहले देना होता है। जैसे कि आप मोबाइल अपना रिचार्ज कराते हैं, दो तरह का उसमें ऑप्शन होता है, प्रीपेड या पोस्टपेड। प्रीपेड कनेक्शन में आपको पहले पैसे देने होते हैं, उसके बाद आपकी जो सर्विस है वो एक्टिवेट होती है। पोस्टपेड में क्या होता है, पहले आप सर्विस का फायदा उठाते हैं और उसके बाद आपको उसका बिल पे करना होता है। तो अभी तक ज़्यादातर बिजली मीटर हमारे ऐसे होते हैं, पहले हम एक महीने तक बिजली का उपभोग करते हैं, उसके बाद उसका बिल आता है। अब ये प्रीपेड मीटर एक स्मार्ट प्रीपेड मीटर एक नया कॉन्सेप्ट है जिसमें बिजली का मीटर का जो बिल है वो आप पहले भर सकते हैं। तो क्या है ये, इसको समझेंगे। फिर है हृदय रोग से ग्रसित बच्चों के लिए एक स्क्रीनिंग कैंप आयोजित किया जा रहा है। शुरुआत सबसे पहले इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना। तो राज्य बजट 2023-24 में इसकी घोषणा की गई थी कि राजस्थान में जो घरेलू गैस सिलेंडर है उस पर सब्सिडी दी जाएगी। लेकिन क्या ये सब्सिडी सभी को दी जाएगी? तो ऐसा नहीं है। यानी कि इसके जो पात्र होंगे परिवार, वो कौन कौन होंगे? तो पात्र होंगे या तो जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में पंजीकृत हैं या फिर स्टेट में रहने वाले बीपीएल जो परिवार हैं वो उस योजना में पात्र होंगे। योजना कब से प्रारंभ हुई है? ये एक अप्रैल 2023 से इनको जो घरेलू गैस सिलेंडर है वो पांच सौ रुपये में दिया जा रहा है। इससे कुल कितने परिवार लाभान्वित होने वाले हैं? तो राजस्थान के लगभग छिहत्तर लाख परिवार इससे लाभान्वित होने वाले हैं। योजना के तहत अगर पांच सौ रुपए से अधिक जो दिए गए हैं सिलेंडर भरवाने के दौरान, वो उनके बैंक खाते में वापस सब्सिडी उनको दे दी जाएगी। सब्सिडी का मतलब यही होता है, एक बार आपको जो ओरिजिनल कीमत है वो आपको पे करनी होगी और जितनी आपको सब्सिडी है वो यानी कि 500 से ऊपर आपने जितने रुपए दिए वो आपके बैंक अकाउंट में वापस जोड़ दिए जाएंगे। राज्य सरकार द्वारा अब अच्छा, इसमें दो प्रकार के लाभार्थी हैं, एक तो है उज्ज्वला योजना से संबंधित और एक है बीपीएल परिवार से संबंधित। अब दोनों के लिए जो ओरिजिनल सिलेंडर है उसकी कीमत पहले ही अलग अलग है, तो इसलिए इनको सब्सिडी भी अलग अलग मिलेगी। तो जो उज्ज्वला योजना में जुड़े हुए परिवार हैं उनको चार सौ दस रुपये प्रति सिलेंडर सब्सिडी मिलेगी, जबकि बीपीएल परिवारों को छह सौ दस रुपये प्रति सिलेंडर सब्सिडी उपलब्ध होगी।
इसके बाद है सभी राजकीय कार्यालयों में स्मार्ट प्रीपेड मीटर। तो बजट 2022-23 में घोषणा की गई थी ऊर्जा विभाग द्वारा, उसी के अनुपालना में अब ऐसा किया जा रहा है, जिसमें पुनरुत्थान वितरण योजना के तहत ऐसा किया जा रहा है, जिसमें राजकीय कार्यालय सभी यानी कि सरकारी ऑफिस, साथ ही आ, सभी जो विद्युत उपभोक्ता हैं, कौन से वाले, कृषि वालों के अतिरिक्त, यानी एक तरह के ऑफिस वाले जो विद्युत उपभोक्ता हैं राजकीय कार्यालयों सहित, उनको स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की बात की जा रही है, जिसके लिए डेडलाइन यानी कि अंतिम तिथि क्या रखी गई है, कब तक लगा सकते हैं, तो 1 सितंबर 2023 तक ऐसे मीटर लगाने का लक्ष्य रखा गया है। कहाँ? सभी सरकारी ऑफिसेज में। इस नवाचार का शुभारंभ कहाँ से होगा? राज्य सरकार के कार्यालयों से, और उसके बाद आगे भी इसको बढ़ाया जा सकता है इस योजना का दायरा। स्मार्ट प्रीपेड मीटर की स्थापना के लाभ, बिल राशि के अग्रिम भुगतान आदि के बारे में जो विद्युत निगम है इसके द्वारा प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। और प्रशिक्षण किनको? तो जहां मीटर लगाया जाएगा यानी कि राजकीय कार्यालयों में जो कार्यरत अधिकारी और कर्मचारी हैं उनको प्रशिक्षण भी दिया जाएगा कि एक तो ये मीटर काम कैसे करता है, साथ ही इसके फायदे क्या हैं, आपको स्मार्ट प्रीपेड मीटर क्यों लगवाना चाहिए, ये सारे फायदे बताएगा कौन? विद्युत विभाग या विद्युत निगम इनको बताएगा। और मीटर को चलाना कैसे है, काम कैसे करता है, वो सारी जानकारी भी विद्युत निगम द्वारा दी जाएगी। अगली जानकारी है हृदय रोग से ग्रसित बच्चों के लिए स्क्रीनिंग कैंप। तो ये कब आयोजित होने वाले हैं? 29 और 30 अप्रैल 2023 को। कहाँ आयोजित होंगे? तो जयपुर के श्री महावीर कॉलेज में। क्या है ये कैंप? ऐसे कुछ बच्चे जिनमें जिनकी मतलब एक प्राइमरी स्क्रीनिंग यानी कि एक प्राथमिक जांच के दौरान पाया गया कि इनमें हृदय रोग के कुछ लक्षण हो सकते हैं या इनके कुछ दिल में खराबी हो सकती है, कोई बीमारी हो सकती है, ऐसी कुछ अगर चीजें हैं तो उनको एक बार आइडेंटिफाई किया गया। इसका आयोजक कौन है? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन भारत सरकार का, साथ ही श्री सत्य साई हार्ट हॉस्पिटल गुजरात, इन दोनों के द्वारा इन कैंप्स का आयोजन किया जा रहा है। क्या होगा इन कैंप में? इसके तहत एक राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाया गया जिसमें मोबाइल मोबाइल हेल्थ टीम्स गठित की गई है। क्या होती है? मतलब कोई एक जगह फिक्स हॉस्पिटल नहीं है, मोबाइल टीम क्या होती है जो चल सके तो दूसरी जगह जाकर, यानी कि जैसे आंगनबाड़ी केंद्र है, सरकारी विद्यालय हैं, इन सब में जाकर ये टीम क्या करती है, बच्चों की स्वास्थ्य जांच करती है। और उसमें भी किससे संबंधित स्वास्थ्य जांच की गई है? हृदय रोग से संबंधित। अगर बच्चों में कुछ ऐसे लक्षण पाए गए हैं कि ऐसा लगता है डॉक्टर्स को या जांच के दौरान कि कोई ना कोई हृदय रोग की संभावना हो सकती है, तब उनकी उन बच्चों की गहन जांच की जाएगी। और ये जो जांच है हृदय रोग संबंधी, ये कैसी है? ये निःशुल्क है, यानी बच्चों से कोई इसमें शुल्क नहीं लिया गया है। फिर इसके बाद गहन जांच होगी और जरूरत पड़ी तो उन्हें सर्जरी और परामर्श हेतु भी चिन्हित किया जाएगा कि यानी कि ये ऐसे कुछ सिलेक्टिव बच्चे हैं जिनको अभी ही सर्जरी की या कुछ समय बाद सर्जरी की जरूरत पड़ सकती है।
इसके बाद आगे है कि राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम की जो मोबाइल मेडिकल टीम्स हैं, इनके द्वारा प्रदेश के जो राजकीय विद्यालय और जो आंगनबाड़ी केंद्र है वहां स्क्रीनिंग की गई और पाया गया कि लगभग 500 बच्चे हृदय 5000 बच्चे हृदय संबंधी समस्याओं से ग्रस्त हैं। ये बच्चे कितनी आयु वर्ग के थे? तो जन्म से लेकर 19 वर्ष तक की आयु वर्ग के लगभग 5000 बच्चे हृदय संबंधी समस्याओं से ग्रसित पाए गए। अब इनकी गहन स्वास्थ्य जांच की जाएगी और जरूरत पड़ा तो सर्जरी के लिए भी इनको परामर्श दिया जाएगा। इसके बाद आज का अभ्यास प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी योजना राज्य सरकार द्वारा आयोजित महंगाई राहत शिविरों के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? मुख्यमंत्री कामधेनु बीमा योजना, महात्मा गांधी नरेगा योजना, इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना और इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। ये ऑप्शन मैंने पहले बोल दिया, ये बाद में है। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना और इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। वैसे आज हमने महंगाई राहत शिविर के बारे में हमारी पीपीटी में यानी कि स्लाइड में नहीं पढ़ा था, लेकिन पिछले कुछ दिन से हम लगातार पढ़ते आ रहे हैं। देखा भी था हमने दस योजनाएं कौन कौन सी हैं। अब उन दस में से आपको ये बताना है ऐसी कौन सी है जो इसमें शामिल नहीं है। तो यहाँ समाप्त होती है आज की क्लास। अब मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।